आइए स्लॉट मिलिंग ऑपरेशन शुरू करते हैं। वर्कपीस को सही तरीके से काटने के लिए आपको X अक्ष और Y अक्ष यानी कि एक्सिस डायल पर ज़ीरो सेटिंग करनी होगी। वैसे तो आपको स्क्रीन कट करना चाहिए, परंतु इस मामले में इस तकनीक का इस्तेमाल करने से वर्कपीस खराब हो जाएगा। यहाँ हमने स्किन कट का इस्तेमाल किए बिना एक आसान सी प्रक्रिया के द्वारा इसे किया है। स्पिंडल में एंड मिल कटर के व्यास के बराबर व्यास वाली एक स्टील रॉड माउंट करें। वर्कपीस के फेस को विशिष्ट मार्किंग डाई से पेंट करें। वर्कपीस को आगे बढ़ाएँ ताकि वो रिवॉल्विंग यानी कि घूमती हुई स्टील रॉड के संपर्क में आ सके। ध्यान से देखें कि रॉड रंग की हुई सतह पर एक छोटा सा खड़ा चिन्ह बनाएगा। ये हल्का सा निशान इस बात की पुष्टि करेगा कि स्टील रॉड ने वर्कपीस को छुआ है और अब आप एक्स अक्ष डायल को शून्य पर सेट कर सकते हैं। इसी तरह से वाई अक्ष डायल पर भी शून्य सेटिंग कर लें। एंड मिल कटर की स्टील रॉड के साथ स्विचिंग करके आगे बढ़ें। आपके कट्स बनाने के लिए X और Y एक्सिस डायल कंट्रोल्स का इस्तेमाल करें। टूल या औज़ार को टूट-फूट से बचाने के लिए पर्याप्त मात्रा में कूलेंट यानी कि शीतलक का इस्तेमाल करें। समय-समय पर वर्कपीस की सतह को ब्रश की मदद से साफ़ करें। ये प्रक्रिया तब तक दोहराते रहें जब तक कि वर्कपीस वांछित आयामों में कट नहीं जाता।
वर्नियर कैलिपर के इनसाइड जॉ से स्लॉट की चौड़ाई मापें। आइए स्लॉट मिलिंग ऑपरेशन के महत्वपूर्ण चरणों को एक बार फिर से संक्षेप में दोहराएँ। चरण एक, रेफरेंस स्टील रॉड को माउंट करें। चरण दो, वर्कपीस के फेस पर रंग लगाएँ। चरण तीन, वर्कपीस को स्टील रॉड के संपर्क में लाएँ। चरण चार, एक्स एक्सिस डायल को शून्य पर रीसेट करें। चरण पाँच, वाई एक्सिस डायल को शून्य पर रीसेट करें। चरण छह, एंड मिल कटर की मदद से स्टील रॉड को स्वैप करें, यानी कि बदलें। चरण सात, आवश्यक कट बनाएँ। चरण आठ, पर्याप्त मात्रा में शीतलक का इस्तेमाल करें। चरण नौ, सतह को साफ करें। चरण सात, स्लॉट के आयाम मापें।